चैनल। तो आज मैं तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बेबी बॉय का मिड्डी वाला जूड़ा। <laughs> So
Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी मिडी वाला जूड़ा। तो फ्रेंड्स, मिडी वाला जूड़ा करने के लिए सबसे पहले हमें हेयर्स को कॉम्ब कर लेनी है, अच्छे से सारे टेंगल्स रिमूव कर लेने हैं और उसके बाद हमें ईयर टू ईयर बालों की एक बैक साइड से पार्टीशन करना है। और आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से बालों का पार्टीशन कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, बालों की पार्टीशन करने के बाद हमें जो पीछे के बाल हैं उनमें से टेंगल्स रिमूव कर लेने हैं। हमें कॉम से अच्छे से टेंगल्स रिमूव करने हैं। आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से कॉम से टेंगल्स रिमूव कर रही हूँ। और उसके बाद हमें क्या करना है कि जो सामने के बाल हैं उन बालों का हमें एक चूड़ा बना लेना है, ताकि जब हम पीछे के बालों की मिड्डी बनाएं तो सामने के बाल उसमें ना आए और हमें कोई प्रॉब्लम ना आए मिड्डी बनाने में। तो इन बालों का हमें एक चूड़ा कर लेना है। और उसके बाद हमें जो पीछे के बाल हैं जिनकी हमने पार्टीशन की थी उन बालों को अच्छे से कॉम्ब करके और उन बालों में हमें एक उन बालों को रबड़ बैंड से हमें सिक्योर कर देना है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमें रबड़ डाल के और इन बालों को सिक्योर कर देना है ताकि बाल जो छोटे छोटे हैं वो रबड़ में आ जाएं और बाहर ना निकले। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमें सिक्योर करने के बाद इन बालों को थोड़ी सी कॉम कर लेनी है और कॉम करने के बाद इन बालों की हम बनाएंगे एक, जैसे ब्रेड बनाते हैं तो ब्रेड की तरह हम बना लेंगे इन्हें। तो फ्रेंड्स, जूड़ा करने से पहले मैंने हेयर वॉश किया था और बेबी का हेयर वॉश करने के बाद मैंने उसमें अच्छे से ऑयलिंग कर दी है। आप देख सकते हैं कि बालों में ऑयलिंग हो रखी है और मैंने डाबर आंवला हेयर ऑयल से हेयर ऑयलिंग की थी। और फ्रेंड्स, अब हमें क्या करना है कि जब मिड्डी यहाँ तक पहुँच जाती है तो उसके बाद हमें इसमें एक परांदी डाल देनी है, ताकि क्योंकि बाल इतने ज़्यादा लंबे नहीं हैं, ताकि बालों का जूड़ा अच्छा बन सके, इसीलिए हमें परांदी डाल के और इस ब्रेड को हमें कंप्लीट कर देना है। तो फ्रेंड्स, परांदी जो होती है इसे हम अगर बालों में पहनते हैं तो बाल लंबे भी होते हैं और आपका जो हेयर फॉल है वो भी कम होता है। अगर आप बाल लंबे करना चाहते हैं बच्चे के तो आप इस तरह से जूड़ा बना सकते हैं मिड्डी वाला और परांदी डाल के बना सकते हैं, ताकि आपके बच्चे के जो बाल हैं वो बहुत जल्दी ग्रो करें। तो आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से मिड्डी बना ली है और जो अब फ्रंट के बाल हैं उन सारे सारे बालों में से मैं टेंगल्स रिमूव कर लूँगी अच्छे से।
तो फ्रेंड्स, ये हम बेबी गर्ल का जूड़ा बना रहे हैं, ये बेबी बॉय नहीं है, बेबी गर्ल है। तो उसका हम लोग जूड़ा बना रहे हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने बहुत अच्छे से टेंगल्स रिमूव कर लिए हैं। बेबी के बाल बहुत ज़्यादा लंबे नहीं हैं और बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं हैं। तो इस तरह से आपको टेंगल्स रिमूव करने करने हैं। और टेंगल्स रिमूव करने के बाद आपको जो पीछे वाली हमने ब्रेड बनाई थी उससे आपको इस इन बालों में ऐड कर लेना है और इन्हें अच्छे से रबर बैंड से सिक्योर कर लेना है। फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से आपको रबर बैंड से बालों को अच्छे से सिक्योर कर लेना है और उसे थोड़ा सा टाइट कर लेना है। और उसके बाद अगर बालों में टेंगल्स हैं तो उसे रिमूव कर लीजिए, अगर नहीं है तो इन सब बालों की आप एक ब्रेड बना लीजिए। और फ्रेंड्स, इस तरह से मैं एक ब्रेड बना लूँगी और उसके बाद हमें यहाँ पे फिर से एक परांदी ऐड करनी है ताकि जब हम बेबी का जूड़ा बनाएंगे तो वो इजीली बन सके। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि आपके या आपके बच्चे के बाल बहुत जल्दी ग्रो करें तो आपको क्या करना है कि वीक में दो बार तो हेयर वॉश करना ही है और उसके बाद आपको बालों को अच्छे से हेयर ऑयलिंग करनी चाहिए, मसाज करनी चाहिए। और सबसे मेन बात, आपको हेयर ऑयलिंग के बाद, मसाज के बाद आपको क्या करना है कि बालों को कुछ देर के लिए ऐसे ही छोड़ देना है, उसमें एकदम से कॉम्बिंग नहीं करनी है और उसके बाद आपको टेंगल्स रिमूव भी नहीं करने हैं। आपको एक या एक घंटा या आधे घंटे के लिए बालों को ऐसे ही खुले छोड़ देना है ताकि जो हेयर ऑयलिंग आपने की है, जो ऑयल है वो आपकी रूट्स में ऑब्ज़र्व हो सके, जिससे कि आपके बाल हेल्दी होते हैं और बहुत जल्दी ग्रो करते हैं और हेयर फॉल भी नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से करते हैं तो फ्रेंड्स आपके बाल बहुत जल्दी ग्रो करेंगे और हैवी भी होंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मैंने इस तरह से रोल करके और जो ब्रेड बनाई थी उसका जूड़ा बना लिया है। तो आप देख सकते हैं कि कितना इजी और कितना अच्छा जूड़ा बन के रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस तरह से जूड़ा बना सकते हैं बेबी बॉय का। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए फ्रेंड्स के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और फ्रेंड्स, कमेंट करके बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।